Hello and welcome to Online Adda for Study for learning. दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के साथ जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नए shiksha sewa chayan aayog के ड्राफ्ट। इसके अलावा उसके कार्यक्रम को लेकर यहां से ऑफिशियल नोटिस जारी कर दिया गया है, जिसके बारे में आप सभी को जानकारी इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। क्योंकि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के नए shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से ही यूपी TGT PGT परीक्षा देखने के लिए मिलेगी, उत्तर प्रदेश की नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती और साथ ही साथ यूपी टीईटी 2023 का नोटिफिकेशन। लेकिन नए shiksha sewa chayan aayog के अंदर क्या-क्या जानकारी दी गई ड्राफ्ट के अंदर, इन तीनों भर्तियों के बारे में या परीक्षाओं के बारे में डिटेल में हम बात करेंगे। साथ ही साथ B.ED प्राथमिक को लेकर भी बात करने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। नए shiksha sewa chayan aayog को लेकर सरकार ने हाल ही में कैबिनेट के माध्यम से मंजूरी दी थी। उसके बाद में यह मामला पहुंचा था आप सभी के यहाँ पे विधानसभा के अंदर, वहां से भी कहीं ना कहीं मंजूरी दे दी गई और उसके बाद अब आगे का प्रोसेस शुरू हो चुका है नए shiksha sewa chayan aayog के बारे में। और अगर आप यूपी TGT PGT परीक्षा का इंतजार करें या फिर आप किसी भर्ती परीक्षा जैसे कि नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती हो या फिर यूपी टीईटी नोटिफिकेशन, इन सभी की जानकारी आपको अब नए shiksha sewa chayan aayog के ड्राफ्ट से ही मिलने वाली है, क्योंकि वही ड्राफ्ट होगा जिसके माध्यम से आपकी परीक्षा होगी। तो पहले समझ लेते हैं इसके ड्राफ्ट के बारे में क्या-क्या जानकारी दी गई है, फिर बात करेंगे इन तीनों मुद्दों पर। तो दोस्तों यहाँ पे आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाता है उत्तर प्रदेश shiksha sewa chayan aayog का विधेयक 2023, जिसके माध्यम से जानकारी लिखी हुई है कि उत्तर प्रदेश राज्य के विश्वविद्यालय अधिनियम 1973 की धारा द्वारा शासित किसी विश्वविद्यालय से संबंध या फिर सहायक अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय या जो भी विद्यालय लिखे हुए उनको छोड़ते हुए मुद्दे पर आते हैं। मुद्दा ये है कि यहाँ पे ये सभी की सभी जो शिक्षक भर्ती होती हैं वो इस नए shiksha sewa aayog से होंगी। जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है शासकीय अशासकीय सहायता प्राप्त एडेड माध्यमिक, इसके अलावा अल्पसंख्यक प्राथमिक विद्यालय बेसिक के सभी विद्यालयों की जो शिक्षक भर्ती होने वाली है वो उत्तर प्रदेश के नए shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से होने वाली है। नीचे यह भी लिखा हुआ है कि विद्यालय एवं उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा परिषद के अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल तथा प्राथमिक विद्यालयों में अशासकीय सहायता प्राप्त अल्पसंख्यक जूनियर हाई स्कूल या प्राथमिक अथवा अटल आवासीय विद्यालयों की बात की जाए तो उनका भी जो चयन होगा वो नए shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से किया जाएगा। यानी कि पहले आपकी जो TGT PGT आती थी वो इससे होगी, प्राइमरी की जो आती थी वो भी इससे होगी, ठीक है। अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि यूपीटीईटी को लेकर, तो वो भी इसी के माध्यम से करवाया जाएगा। ये तो आपको पहले से ही पता है, काम की बातें क्या है उसको थोड़ा समझ लेते हैं। यहाँ पे बताया गया कि ये जो अधिनियम होगा वो उत्तर प्रदेश shiksha sewa chayan aayog के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। इसी को लेकर नीचे लिखी हुई है नियुक्ति के बारे में कि यहाँ पे जो नियुक्तियां देखने के लिए मिलेंगी उसके लिए अधिनियम एवं सेवा नियमावली विश्वविद्यालय पर अधिनियम की नियुक्ति करने की सशक्त किसी पदाधिकारी से, ठीक है। इसी को लेकर नीचे अध्यक्ष के बारे में जानकारी लिखी हुई है। ये बातें आप सभी के काम की नहीं है क्योंकि अध्यक्ष का चयन सरकार को करना है। आयोग के बारे में लिखा है कि आयोग की धारा 3 के अधीन स्थापित उत्तर प्रदेश shiksha sewa chayan aayog से है। निदेशक के बारे में जानकारी दी गई है, है ना, कि इसके अलावा अगर बात की संस्था से तात्पर्य क्या है तो वो भी लिखा हुआ है। इंटरमीडिएट शिक्षा अधिनियम एक्ट 1921 के बारे में जानकारी दी गई, जिसके अधीन मान्यता प्राप्त कोई भी अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालय या कॉलेज, उच्चतर माध्यमिक विद्यालय या हाई स्कूल, इनसे संबंधित प्राथमिक विद्यालय या फिर इंटरमीडिएट शिक्षा एक्ट 1921 के तहत बहुत सारे यहाँ पे जो एक्ट बताए गए हैं, जिसके माध्यम से इन सभी के अंदर होने वाली भर्तियाँ नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को सौंपी जाती हैं। इसी के साथ नीचे लिखा हुआ है कि अनुदेशक का जो तात्पर्य है वो व्यावसायिक शिक्षा एवं कौशल विकास विभाग के अधीन सर्टिफिकेट स्तरीय राजकीय औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों को प्रशिक्षण देने के लिए नियोजित किसी व्यक्ति से है। साथ ही नीचे और भी जानकारी देखने के लिए मिल जाती है, जो कि बताया जाता है कि भर्ती का जो वर्ष का तात्पर्य है वह किसी कैलेंडर के एक जुलाई से प्रारंभ होने वाले बारह मास की अवधि से है। नियमावली का जो धारा 28 के अधीन बनाई गई नियमावली है, उसी के माध्यम से अध्यापक की जो नियुक्तियां वो देखने के लिए मिलेंगी। अब अध्यापक का मतलब क्या है, प्रधानाचार्य हो, सहायक अध्यापक हो, प्रधान अध्यापक हो, वो सारी की सारी बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं। इसी को लेकर अगर बात की जाए तो एक से लेकर यहाँ पर बारह अध्यक्ष आप सभी को देखने के लिए मिलेंगे, यानी कि एक अध्यक्ष होंगे और बारह सदस्य होंगे। ठीक है, अध्यक्ष बनने के लिए क्या होना चाहिए, आईएएस होना चाहिए। इसी तरीके से यहाँ पे उनकी जो जानकारियाँ वो दी गई हैं, आप चाहें तो इनको पढ़ लेना, आपके काम की कम है, ठीक है ना। यहाँ पे बारह सदस्यों के बारे में बताया गया है। इसी तरीके से अगर बात की संयुक्त शिक्षा निदेशक माध्यमिक शिक्षा से अग्नि रैंक का होना चाहिए, तो ये तो आप सभी के उनके बारे में है कि अध्यक्ष को कैसे नियुक्त करना है, उनकी क्या योग्यताएं होंगी, सदस्य की क्या योग्यता होंगी, आयोग के कर्मचारी की क्या योग्यताएं देखने के लिए मिलेंगी, वो यहाँ पर लिखी हुई हैं। इसी तरीके से थोड़ा सा और हम जब नीचे जाते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अध्यापक या अनुदेशक की सीधी भर्ती के संबंध में मामलों में जो मार्गदर्शन होगी वो सिद्धांत के तैयार करना होगा, आयोग की जो शक्तियाँ हैं उसके बारे में लिखा हुआ है। अध्यापक या अनुदेशक के रूप में नियुक्त किए जाने वाले जहां आवश्यक को परीक्षा कराने का, जो इंटरव्यू कराने की, जो कहीं ना कहीं चयन करने का होगा, वो आयोग के पास पूरा अधिकार देखने के लिए मिलेगा अभ्यर्थियों का चयन करने के लिए। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजन करना होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर बात की जाए चयनित अभ्यर्थी की नियुक्ति के संबंध में लिखा हुआ है कि अध्यापक या अनुदेशक की सदस्य की संख्या और अध्यापक अनुदेशक की नियुक्ति के लिए किए जाने वाली रिक्तियों के संबंध में नियतकालिक विवरण जो होगा वो अन्य सूचना शासन के माध्यम से प्राधिकारी अधिकारी द्वारा प्राप्त करना होगा, ठीक है। नीचे लिखा हुआ है कि ऐसे कर्तव्यों का निष्पादन करना जो ऐसे अन्य शक्तियों के प्रयोग करना है जैसे कि भेद किया जाता है, इस अधिनियम के तत् तदविहीन बनाई गई है। ऐसे नियमावली विनयावली के अधीन कृत्य निस्तारण करने के लिए अनुषांगिक होंगे, यानी कि जो जन सूचना के बारे में जानकारी, इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें लिखी हुई हैं। अब आगे लिखा हुआ है कि यहाँ पे जो अधियाचन है वो कैसे मिलेंगे, किस तरीके से दिए जाएंगे, तो रिक्तियों की संख्या के अवधारित करेगा। रिक्तियां ऐसी रीति में ऐसे अधिकारी और, और भी बहुत सारी जानकारी, लेकिन जो काम की है वो ये है कि अधियाचन कैसे मिलेंगे, कौन भेजेगा, किस तरीके से भेजे जाएंगे, ये चीज़ें।
अध्यापक या अनुदेशक के पदों पर सीधी भर्ती के लिए चयन कैसे होगा वो भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है ना। इसके अलावा नीचे बताया जाता है कि जो जहाँ आवश्यक हो वहाँ परीक्षा आयोजित करेगा अथवा जहाँ पे अभ्यर्थियों से इंटरव्यू की आवश्यकता होगी वहाँ इंटरव्यू करवाया जाएगा और जहाँ पे इंटरव्यू के बाद कुछ और होगा तो वो भी यहाँ पे बताया जाएगा। यानी कि टीचर्स का जो चयन है वो कैसे किया जाएगा उसके बारे में आयोग पर डिपेंड करेगा कि वो कैसे बनाते हैं। इसी को लेकर लिखा हुआ है नीचे आप सभी के सामने, ये ज़्यादा काम का नहीं है, जो काम का है वही बताते हैं, ठीक है ना। अब आगे लिखा हुआ है कि पैनल कैसे तैयार होगा, तो पैनल यानी कि जो आपकी चयन सूची जारी होती है वो जारी की जाएगी, एक साल तक वैलिड होगी। अगर उस पर नियुक्ति नहीं होती है तो पद को समाप्त कर दिया जाएगा, यानी कि उनकी जो नियुक्ति है वो नहीं करवाई जाएगी। इसी तरीके से चयनित अध्यापकों की नियुक्ति के बारे में लिखा है कि अध्यापक या अनुदेशक की प्रत्येक नियुक्ति आयोग की संस्तुति पर होगी और नियुक्ति प्राधिकारी द्वारा की जाएगी। इस अधिनियम के उपबंधों में उल्लंघन करके कोई भी नियुक्ति शून्य हो जाएगी, पहला। दूसरे नंबर पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा तेरह वन की जो धारा लिखी हुई है, नियमित अगर बात की समय समय भीतर नियुक्ति अधिकारी द्वारा नियुक्त नहीं किया जा सकता, वहाँ पर निदेशक या उसके द्वारा अधिकारी किसी अधिकारी द्वारा धारा, उपधारा या फिर अधीन निदेशकों की अपील कर सकता है। यानी कि यहाँ जो निदेशक की जो जांच होगी, किस तरीके से जांच करनी है, क्या क्या करना है नियुक्ति के अंदर, कोई गलत तरीके से चयनित तो नहीं हो गए, या और भी बहुत सारी जो टर्म एंड कंडीशन है वो यहाँ बताई गई हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि आयोग के द्वारा चयनित अभ्यर्थियों के कार्यभार न ग्रहण करवाने के संबंधित में समायोजन की रीति की जाएगी। यानी कि अगर कोई व्यक्ति चयन नहीं होता है या फिर चयन नहीं करता है तो ऐसे में क्या होगा कि उसका अभ्यर्थन निरस्त करके दूसरे अभ्यर्थियों को दे दिया जाएगा वेटिंग लिस्ट के माध्यम से। इसी तरीके से यहाँ पे और भी बहुत सारी जानकारी लिखी हुई है कि अध्यापक या अनुदेशक की सेवा शर्तें, अध्यापक या अनुदेशक की सेवा शर्तों का विनिश्चय यथा स्थिति सुसंगत अधिनियमों, सेवा नियमावली और इसके अलावा और भी बहुत सारी नियमावली के माध्यम से किया जाएगा। यानी कि जो नियमावली नई shiksha sewa chayan aayog की होंगी और जो भी यहाँ पे उनके माध्यम से ड्राफ्ट बनाए जाएंगे उसके आधार पर आपका चयन होगा। इसी तरीके से ये बात हो जाती है भर्तियों के बारे में कि कैसे चयन करना है, किस तरीके से होगा। यहाँ पे आयोग के बारे में जानकारी दी गई है। ये जो ड्राफ्ट बनाया गया है उसमें आयोग के अधिकारों के बारे में बताया गया है, भर्तियों के बारे में इसमें कुछ ज़्यादा जानकारी देखने के लिए नहीं मिली है। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि नियम बनाने की शक्ति इस आयोग के पास होगी, कैसे नियम बनाना है, क्या गजट बनाना है, किस तरीके से प्रकाशित करना है। इसके अलावा विनियम की शक्ति भी यहाँ पे लिखी हुई है, कठिनाइयों को दूर करने की शक्ति होगी, अध्यादेश के प्रभावी प्रभाव भी देखने के लिए मिलेंगे। इसके अलावा इस और भी बहुत सारी बातें कि इसका उद्देश्य क्या होगा, किस तरीके से होगा, तो लिखा हुआ है कि जो पारदर्शी तरीके से भर्ती करवाई जाएंगी और भी बहुत कुछ। तो फिलहाल दोस्तों ये जो ड्राफ्ट जारी किया गया वो लगभग दस पेज का है और इस दस पेज के ड्राफ्ट के अंदर बस वही जानकारी दी गई है जो कि आप सभी की यूपी TGT PGT प्राइमरी, इसके अलावा यूपी टीजीटी परीक्षा कराने के लिए, चयन करने के लिए, नौकरी देने के लिए और इसके अलावा और भी बहुत सारे जो अधिकार होंगे वो यहाँ पे जारी किए गए हैं। इसमें भर्तियों को लेकर नहीं बताया गया कि कौन-कौन से नियम लागू होंगे, किस तरीके से भर्ती करनी है, क्योंकि ये जो ड्राफ्ट जारी किया गया है वो सिर्फ नई shiksha sewa aayog को लेकर है। अब बात कर लेते हैं TGT PGT एग्जाम को लेकर, क्योंकि यहाँ पे बात की जा रही है। तो जैसा कि आप जानते हैं कि TGT PGT एग्जाम कराने के लिए नई shiksha sewa chayan aayog के माध्यम से अभी कम से कम साठ या पैंसठ दिन का समय मान करके चलिए, मतलब कि आपकी जो परीक्षा को लेकर तैयारियां हैं वो सितंबर अक्टूबर में हो जाएंगी और सितंबर अक्टूबर के बाद TGT PGT परीक्षा हो सकती है।
अगर बात की जाए यूपीटीईटी को लेकर, तो यूपीटीईटी के बारे में आप जानते हैं कि सबसे पहले जो परीक्षा होनी है वो टीजीटी, पीजीटी और यूपीटीईटी है। तो सेम यूपीटीईटी भी आपका अक्टूबर के बाद ही देखने के लिए मिलेगा। बात की जाए नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती को लेकर, जिसमें विवाद हो गया है B.Ed Vs BTC का। अगर नई प्राइमरी शिक्षक भर्ती आती है तो साल के अंत तक आप सभी को देखने के लिए मिल सकती है, क्योंकि सरकार पर डिपेंड करेगा, इसलिए मैंने अगर शब्द का इस्तेमाल किया है। बात की जाए B.ED को लेकर कि क्या B.ED प्राइमरी शिक्षक भर्ती में शामिल होगा कि नहीं, तो तब तक अगर एनसीटीई अपनी ओर से कोई गाइडलाइन जारी कर देती है इस अध्यादेश को लेकर, तो उसके आधार पर B.ED के संबंध में नए शिक्षा सेवा आयोग के माध्यम से अपना फैसला ले लिया जाएगा B.ED को लेकर। फिलहाल ये थी नए शिक्षा सेवा आयोग को लेकर जारी किए गए ड्राफ्ट के बारे में पूरी अपडेट। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.